यहाँ पर इस वीडियो में बात करने वाले होंडा एस पी के खरीदने के पांच ऐसे रीजंस कि honda sp आपको लेना चाहिए इन पांच कारणों की वजह से, और कुछ इसके कमी भी है उसके बारे में भी आगे आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। तो honda sp 125 खरीदने से पहले इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। एक सौ पच्चीस सीसी में अगर आप कोई और भी बाइक देखते हैं उसके मुकाबले में कितना ये बेहतर है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे जो इसकी लुक और डिजाइनिंग है वो आपको पसंद आ सकती है। बहुत ही सिंपल से लुक के साथ मिलती है, लेकिन अगर आपको 125 सीसी में स्पोर्टी लुक के साथ चाहिए तो ऐसे में ये आपकी एक पसंद बन सकती है। जहाँ पे नॉर्मल सी फैमिली बाइक ही है जो कि स्पोर्टी लुक के साथ मिल जाती है, जिसको कोई भी कम एज के लोग, ज़्यादा एज के लोग कोई भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बाकी इसमें कलर कॉम्बिनेशन भी अच्छा मिल जाता है। हेडलैम्प की डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी लगती है। दूर से भी देखने में लगती नहीं है कि एक सौ पच्चीस सीसी की मोटरसाइकिल है, क्योंकि इसके टैंक श्राउड भी काफ़ी बेहतर यहाँ पे दिए गए हैं। तो फैमिली के लिए एक सौ पच्चीस सीसी में स्पोर्टी लुक वाली ये मोटरसाइकिल आपकी पहली पसंद बन सकती है। दूसरी जो पॉइंट है वह है इसके इंजन। इसमें काफ़ी स्मूथ इंजन 125 सीसी का मिल जाता है, जो कि 10.9 पीएस का पावर और 10.9 एनएम का टॉर्जिंग करती है। तो पावर भी आपको इस सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। पाँच स्पीड तक गियर बॉक्स भी दिया गया है और इसमें आपको किक स्टार्टर मिल जाता है सेल्फ स्टार्टर के साथ साथ। तो जिनको किक स्टार्टर भी चाहिए होता है एक सौ पच्चीस सीसी में, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको इंजन में एक चीज़ और बढ़िया देखने को मिल जाती है, इसमें साइलेंट स्टार्टर दिया गया है, यानी कि बाइक को आप जैसे स्टार्ट करते हैं बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करती है। तो यहाँ पे देख भी सकते हैं, मैं स्टार्ट करके आपको सुनाता हूँ। तो सिंपली ऐसे स्टार्ट हो जाती है, बिल्कुल आवाज़ नहीं करती है। तीसरी अगर पॉइंट की बात करें तो लो मेंटेनेंस मोटरसाइकिल है और ज़्यादा माइलेज देने वाली ये मोटरसाइकिल है, क्योंकि 125 सीसी में आती है। ज़्यादा इसमें एडवांस फीचर भी नहीं दिए गए हैं जिससे कि ख़राब होने से आपको कोई ज़्यादा मेंटेनेंस की जरूरत पड़े। इसमें आप engine oil time to time आप चेंज करवाते रहें, सर्विस कराते रहें, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल देती है। तो सर्विस कॉस्ट आपके ज़्यादा नहीं आते हैं। लेकिन अगर आप इसका सर्विस टाइम टू टाइम नहीं कराएंगे तो अगर इंजन में कुछ खराबी आती है तो ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। लेकिन अगर बाइक को टाइम टू टाइम सर्विस करा के रखते हैं तो माइलेज भी बढ़िया मिलती है। माइलेज की बात करें तो 60 से पैंसठ के एमपीएल तक अप्रॉक्स माइलेज मिल जाती है। ज़्यादा ट्रैफिक में चलाएंगे तो 60 का आराम से मिल जाएगा, बाकी हाईवे पर जाते हैं तो पैंसठ का माइलेज आराम से मिल जाएगी। तो अपने माइलेज के लिए भी ये मोटरसाइकिल जानी जाती है, क्योंकि 125 सीसी में ये आपको बेस्ट माइलेज बाकी अन्य जो दूसरे मोटरसाइकिल है उसके मुकाबले में ये देती है। वहीं इसका जो चौथा पॉइंट है वह है इसका कंफर्ट, यानी कि इस मोटरसाइकिल में काफ़ी कंफर्टेबल आपको राइड मिल जाएगा। फैमिली वाली बाइक है, मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया है, सिंगल पीस की सीट मिल जाती है। बाकी जो इसकी सीट हाइट है सेवन नाइन्टी एम एम है। तो यहाँ पे मैं सीट पे बैठ के भी आपको दिखाता हूँ। तो इसकी सीटिंग पोस्चर वगैरह दे सकते हैं। मेरी जो हाइट है फाइव फुट सेवन इंच है, इस हिसाब से मेरे जो दोनों पैर हैं आप आराम से दे सकते हैं। ईजिली यहाँ पे नीचे आ जा रहे हैं, मुझे यहाँ पे चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो ओवरऑल यहाँ पे सीटिंग पोस्चर दे सकते हैं। इसमें आपको आगे झुक के चलाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। कंफर्टेबल सीट मिल जाती है सिंगल पीस की, तो बैठने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप फैमिली वाले लोग हैं तो ईजिली काफ़ी कंफर्टेबल इस पर जा सकते हैं, लंबी दूरी भी तय कर सकते हैं। तो एक कंफर्टेबल 125 सीसी में आपको ये मोटरसाइकिल आपको देखने को मिल जाएगी। और सीट की हाइट भी आप देख ही सकते हैं, पाँच फुट सात इंच मेरा हाइट है, तो बैठने में मुझे यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी। आपकी हाइट और भी छोटी है, पाँच फुट तीन इंच के हैं, तो भी यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी अपने नज़दीकी शोरूम पे जाके अपना कंफर्ट चेक कर सकते हैं। वहीं इसकी जो पांचवी बात है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कोई भी मोटरसाइकिल खरीदने के लिए, वो होती है इसकी प्राइसिंग। तो एक अफोर्डेबल प्राइस रेंज पे भी आपको मिल जाएगी, क्योंकि इस समय अगर आप देखेंगे तो 100 सीसी के जो मोटरसाइकिल्स हैं वो लगभग आपको इस प्राइस में अभी आपको देखने को मिलती है। लेकिन 125 सीसी में आपको ये मोटरसाइकिल आपकी प्राइसिंग की बात करें तो उत्तर प्रदेश में होंडा एस पी की जो प्राइसिंग है ड्रम ब्रेक वेरिंग के साथ 85,843 यानी कि पचासी हज़ार आठ सौ तैंतालीस रुपये तक है, जिसके ऑन प्राइस एक लाख तीन हज़ार रुपये तक चली जाती है। लेकिन अगर आप इसका डिस्क ब्रेक वेरिएंट लेंगे तो इससे थोड़ी सी आपको महंगी मिलेगी। उसकी एक्स रूम उत्तर प्रदेश में प्राइस डिस्क ब्रेक वेरिएंट के साथ eighty nine thousand eight hundred forty three यानी कि नवासी हज़ार आठ सौ तैंतालीस रुपये तक है, जिसकी on price one lakh seven thousand rupees यानी कि एक लाख सात हज़ार के आसपास चली जाती है। तो एक आपको अफोर्डेबल प्राइस रेंज में मिल जाएगी। तो अगर आपका बजट एक लाख तीन हज़ार का भी है तो, तो आप इसका ड्रम ब्रेक ले सकते हैं। अगर आपको डिस्क ब्रेक चाहिए जिसमें आपको ब्रेकिंग थोड़ा बढ़िया मिल जाए तो ऐसे में आप एक लाख सात हज़ार में इसको खरीद सकते हैं। बाकी अलग अलग स्टेट में जो प्राइसिंग होती है थोड़ा सा कम या ज़्यादा होता रहता है, तो अपने नज़दीकी होंडा शोरूम पर संपर्क करके आप एग्जैक्ट ऑन रोड प्राइस भी पता कर सकते हैं। तो ये पांच ऐसे रीजन्स हैं जिससे कि आपको होंडा एस पी खरीदना चाहिए, जो कि अपने सेगमेंट में 125 सीसी में अन्य दूसरे मोटरसाइकिल के मुकाबले में बेहतर आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन कुछ लोगों का हो सकता है कि इसकी कमी क्या है, तो यहाँ पे देखिए बाइक में जरूरी नहीं है कि हर एक चीज़ दे दिया जाए, जैसे कि काफ़ी सारे लोगों की डिमांड होती है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, तो वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। फुल्ली डिजिटल डिस्प्ले इसमें दिया गया है, गियर पोजीशन इंडिकेटर भी देखने को मिल जाती है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी भी देखने को मिल जाएगी। बस आपको यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती है, तो ये आपको एक बस कमी लग सकती है। बाकी यहाँ पे ज़्यादा कुछ आपको कमी देखने को नहीं मिलेगी। पहले कमी आती थी वो इसकी रियर टायर को लेकर, पहले काफ़ी पतले टायर्स आते थे, तो काफ़ी लोगों को डिमांड आ रही थी कि टायर चेंज किया जाए, तो कंपनी ने बाद में इसका टायर चेंज कर दिया। पहले इसमें रियर के साइड 80 बाई हंड्रेड का 18 इंच का टायर आता था, बाद में इसको अपडेट किया गया तो 100 बाई 80 का 18 इंच के रियर में टायर दिया गया, जिससे कि पीछे का टायर थोड़ा सा चौड़ा हो गया, जिससे कि रोडों पर और भी अच्छी ग्रिप बना के चलती है और पीछे से लुक भी थोड़ा सा इन्हांस हो गया। तो ये सारे अपडेट किए गए थे। तो जितनी भी जानकारी थी मैंने आपको होंडा एस पी से रिलेटेड इस वीडियो में आपको दे दिया है। आप कमेंट करके बताइएगा ये बाइक आपको क्यों अच्छी लगती है और क्यों अच्छी नहीं लगती ये भी बता सकते हैं। बाकी इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने इसका डिटेल वॉक अराउंड review भी इसके पहले बनाया था, जिसमें काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी दिया था, तो वो भी वीडियो जाके आप चाहें तो देख सकते हैं। इस वीडियो में केवल इसके जो पांच रीजन से खरीदने के लिए मैंने आपको बता दिया है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप किसी और भी मोटरसाइकिल के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, इस तरीके का वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। Thank you friends, thanks for watching.